हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 19 March 2021 और आज के the Hindu newspaper को एनालिसिस करेंगे, डिस्कस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग शुरू कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको नीचे कमेंट करने हैं। पहला क्वेश्चन बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, स्वीडन की कैपिटल क्या है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। सेकेंड क्वेश्चन जो है, किस कंट्री की बाउंड्री भारत से सबसे ज़्यादा लगती है, वो आपको कमेंट करना है। और थर्ड क्वेश्चन जो है, इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में या इंडिया एंड श्रीलंका को जो बॉर्डर के रूप में जाना जाता है या बॉर्डर को कनेक्ट करता है, वो कौन सी जगह है, वो आपको नीचे कमेंट करनी है। सबसे पहले बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट हियर करेगी इलेक्ट्रोल बॉन्ड को सेल को लेकर या एक पिटीशन फाइल करेगी इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स को लेकर। इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स क्या है, एक तरीके से आप जो बॉन्ड्स होंगे वो इलेक्शंस के टाइम पे या जो पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा दिया जाता है बॉन्ड्स के थ्रू, उनके खिलाफ जो है वो एक पिटीशन फाइल करेगी और सुप्रीम कोर्ट इस पूरे के पूरे मामले को हियर करेगी। एक एनजीओ ने पिटीशन फाइल करी है। सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड का मतलब क्या है। फाइनेंस एक्ट 2017 के अंदर एक प्रपोजल लेकर आया गया, इलेक्ट्रोल बॉन्ड जो है वो एक तरीके से इंट्रोड्यूस किए गए। ये इंट्रोड्यूस करने के बाद जो representation of the people act 1951 है, उसके तहत इनको एग्जेम्प्ट किया गया। किस चीज़ से कि उनमें कोई एक तरीके से चेकिंग नहीं होगी या एक तरीके से अननोन फंडिंग जो है पॉलिटिकल पार्टी को की जा सकती है इसके थ्रू। इनके अलावा इनमें जो एक एग्जिस्टिंग कैप थी 7.5% की, उसको हटा दिया गया कि net profit in the past three year on campaign donation by companies and have legalise anonymous donation. यानी इसके थ्रू रीजन क्या है कि इसके पूरे के पूरे मामले में पिटीशन फाइल की गई कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड का कहीं ना कहीं मिसयूज हो रहा है और इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स के थ्रू कहीं ना कहीं एनोनिमस डोनेशन यानी आपका नाम नहीं आएगा और आप डोनेशन कर रहे हैं पॉलिटिकल पार्टी को। और इनके अलावा ये जो बॉन्डिंग इस जो फंडिंग होगी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स के थ्रू, वो इनकम टैक्स से एग्जेम्प्ट की गई है, उससे छूट मिली है। इनके अलावा वेरियस एक तरीके से स्टेटमेंट आई, चाहे वो इलेक्शन कमीशन की हो जिनमें, और चाहे वो रिजर्व bank ऑफ इंडिया की हो, जिनमें इलेक्शन कमीशन ने 26 मई 2017 को और रिजर्व bank ऑफ इंडिया के लेटर्स हैं इकतीस एक दो हज़ार सत्रह, चौदह नौ दो हज़ार सत्रह, सत्ताईस नौ दो हज़ार सत्रह, उन्होंने भी ऑब्जेक्ट किया था कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड जो है ये कहीं ना कहीं इस तरह पॉलिटिकल पार्टी को जो डोनेशन का एक मोड है ये सही नहीं है और इसके अगेंस्ट कहीं ना कहीं उन्होंने एडवाइस दी थी। तो इस पूरे मामले में एक पिटीशन फाइल करेगी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है शरद ए बोबड़े, वो इस पूरी इस बात को सुनने के लिए एग्री हुए हैं कि इस पर्टिकुलर केस पर, पर्टिकुलर इशू पर जो है सुना जाए। और प्रशांत भूषण जो कि बहुत एक्टिव एक तरीके से लॉयर रहे हैं, उनके खिलाफ एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस भी चला था कि उन्होंने कोर्ट का कंटेम्प्ट किया, एक रुपये फाइन भी लगा था, वो काफ़ी न्यूज़ में रहा था। इनके अलावा एक एनजीओ है association for democratic reform, ADR बहुत पॉपुलर है पॉलिटिकल रिफॉर्म्स को लेकर। उन्होंने ये पिटिशन फाइल करी कि वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु यानी क्रूशियल स्टेट जो है उनसे पहले इसको हियर किया जाए और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इलेक्शन कमीशन के कुछ लेटर्स का कुछ एक तरीके से आप लेटर्स कह सकते हैं, सजेशन कह सकते हैं, उनका उन्होंने रिकमेंडेशन किया कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स के खिलाफ इस तरह की चीज़ें हैं। और ये एक तरीके से इलीगल सेल विंडो की तरह है, यानी इलेक्ट्रोल बॉन्ड के थ्रू जो है वो अन एनिमियस या कह सकते हैं कि बिना किसी आइडेंटिटी के पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंडिंग की जा रही है और उसका फिर इलीगल यूज़ होता है, या कह सकते हैं कि एक प्रेशर क्रिएट करने के लिए गवर्नमेंट के ऊपर यूज़ किया जाता है। सेकेंड, यहाँ पर आप देखेंगे India has assured Sri Lanka support, यानी United Nation human right council के अंदर इंडिया श्रीलंका को सपोर्ट करेगा। ये स्टेटमेंट इंडिया की तरफ से नहीं, फॉरेन सेक्रेटरी जो है श्रीलंका के जयंत कोलम्बेज, इन्होंने ये स्टेटमेंट दी है। हालांकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने इस पूरे इस पूरे इशू पर कमेंट करने से फ़िलहाल मना कर दिया है। और अगर आप देखेंगे श्रीलंका जो है इस टाइम फेस कर रहा है ग्रेव ह्यूमन राइट्स के वॉलेशन को लेकर, और United Nation human right council जो है उसमें 47 मेंबर है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें चाइना, पाकिस्तान, इंडिया और नेपाल चारों जो आप देखेंगे आसपास की कंट्रीज़ वो इसके अंदर मेंबर है फ़िलहाल और मेंबरशिप को होल्ड किए। अलग अलग एरिया वाइज इसमें डिवीजन किया जाता है कि पर्टिकुलर एरिया में कितने जो है मेंबर इसमें सेलेक्ट होंगे। इनके अलावा अगर आप बात करें तो श्रीलंका के अंदर सिंहली बुद्धिस्ट जो है वो मेजोरिटी के अंदर है और मोस्टली पार्टी क्योंकि मेजोरिटी को जो अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन उनके खिलाफ एलिगेशन लगते हैं कि जो तमिल माइनॉरिटी है और जो खासकर जाफना प्रोविंसेज है, नॉर्थ प्रोविंसेज, वहाँ पर ह्यूमन राइट का वायलेशन हुआ है। इनके अलावा श्रीलंका ये बोल रहा है कि ह्यूमन राइट्स के मामले में United Nation human right council जो है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड डिसीजन लेती है। इनके अलावा जैसे कई सारे आप एक तरीके से कोर ग्रुप जिसको बोल सकते हैं, जिसमें यूनाइटेड किंगडम है, कनाडा है, जर्मनी है, नॉर्थ मैकेडोनिया है, ये कंट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ मैकेडोनिया इसने अपना नेम चेंज किया था। मालावी है और मोंटेनिग्रो है, ये कहीं ना कहीं एक न्यू रेजोल्यूशन पर काम कर रही है और श्रीलंका के खिलाफ एक रेजोल्यूशन लाया जा सकता है। भारत ने फिलहाल किसी भी इस, इस पूरे मामले में कोई स्टैंड नहीं लिया। रीज़न इज़ दैट दो चीज़ें मैं पहले रिपीट कर रहा हूँ। एक तो डेफिनेटली इलेक्शन है तमिलनाडु के अंदर, ये पॉलिटिकली एक चीज़ भी होती है। दूसरा क्या है, तमिल एक ऐसा इश्यू है जो बहुत ही सेंसिटिव है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, तो एक तरफा डिसीजन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं ले सकती। इसीलिए शायद एक तरीका हो सकता है कि वॉकआउट कर जाए वोटिंग में, नहीं ना तो फेवर में और ना अगेंस्ट में, क्योंकि श्रीलंका भी हमारे लिए स्ट्रेटजिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, श्रीलंका को भी हम अवॉइड नहीं कर सकते। और तमिल जो एस्पिरेशंस हैं उनको भी अवॉइड नहीं कर सकते। तो इसके बीच में बैलेंस कैसे होगा, वो एक चैलेंज होगा गवर्नमेंट के लिए। इसके बाद ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये कह सकते हैं कि आज के The Hindu 19 March 2021 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, roads to be freed of toll booths in year. हमारे जो यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है नितिन गडकरी साहब, उन्होंने कहा कि पूरे देश में जो टोल बूथ्स हैं उनको हटाया जाएगा और उनको रिप्लेस करेंगे जीपीएस बेस्ड सिस्टम। इससे क्या होगा, पहली बात आप देखोगे टोल बूथ्स पर एक तो टोल्स को कलेक्शन को लेकर जो कॉस्ट होती है, सेकंड जो होता है कि कई बार क्या होता है टोल को लेकर आपने देखा होगा वॉयलेंस हुई है या टोल पर जो मारपीट जैसी चीज़ें देखने को मिलती है। और थर्ड इंपॉर्टेंट क्या है, आ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि टोल में बहुत ज़्यादा लंबी लंबी लाइन लगती है, तो इससे कहीं ना कहीं एक फ्यूल का भी वेस्टेज होता है और वेरियस नुकसान कह सकते हैं इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी। तो इसको रिप्लेस किया जाएगा जीपीएस बेस्ड सिस्टम के थ्रू, राइट। एक साल में उन्होंने जोर किया। इनके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट इस पेज की है वो है व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी के बारे में उन्होंने बताया कि 2021-22 के बजट में जो व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी डिसाइड की गई है वो इम्पोर्टेंट होगी और ये क्रूशियल होने वाली है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए। इनके अलावा जिसमें टेन लाख करोड़ रुपए से लेकर साढ़े चार लाख करोड़ रुपए का एक इसमें टर्नओवर देखने को मिलेगा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में एक जंप देखने को मिलेगा। यानी साढ़े चार लाख करोड़ की जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो टेन लाख करोड़ रुपए के आसपास होगी। इनके अलावा इसके बारे में उन्होंने कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया। इस पूरी पॉलिसी को हम पढ़ेंगे, ब्रीफ में इन्होंने दिया, हालांकि डिटेल तो नहीं आई है, लेकिन इसका क्या बेनिफिट होगा व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी का, उनके बारे में उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर बताया। इनके अलावा 2020 के अंदर जो रोड एक्सीडेंट हुए हैं उनको लेकर एक कंसर्न है और रोड सेफ्टी अभी भी एक बड़ा इशू बना हुआ कि नंबर ऑफ डेथ जो है, कैजुअलिटी जो है वो अभी भी हाईएस्ट है। इसी न्यूज़ का सेकंड पार्ट आप पेज नंबर टेन पे लास्ट में जाएंगे तब आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर दिया गया roads to be freed of toll booths in year Gadkari, ये एक सेकंड पार्ट है और इसके अंदर ये बताया गया कि जीपीएस बेस्ड सारा सिस्टम होगा, वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब बात करते हैं फास्टैग के बारे में, क्योंकि फास्टैग 93% व्हीकल व्हीकल जो वो यूज़ करते हैं या एक इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम होता है टोल प्लाजाज पर, और अभी भी सेवन परसेंट ऐसे व्हीकल्स हैं जो फास्टैग का यूज़ नहीं करते। लोकसभा के अंदर जब डिस्कशन हो रहा था तो उन्होंने बताया कि व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी जो होगी वो कहीं ना कहीं रिड्यूस करेगी पोल्यूशन को, इम्प्रूव करेगी फ्यूल एफिशिएंसी को और इंक्रीज करेगी गवर्नमेंट रेवेन्यू कलेक्शन को। यानी तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होने वाली है। पहला ये एक तो पोल्यूशन को रिड्यूस करेगी, सेकंड फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ाएगी और थर्ड जो है गवर्नमेंट के रेवेन्यू को इंक्रीज करेगी। ये तीनों चीज़ नोट कर लेना। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि इस पॉलिसी के तहत फिटनेस टेस्ट जो है वो होंगे, जिसमें 20 ईयर कंप्लीट का अगर किसी व्हीकल के हो जाते हैं प्राइवेटली ओन्ड के मामले में और 15 ईयर कंप्लीट हो जाते हैं कमर्शियली व्हीकल में, यानी उसके बाद फिटनेस टेस्ट हो, होगा। अगर व्हीकल फिट नहीं है और तो उसको रिन्यू नहीं किया जाएगा, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं दिया जाएगा और उसके उसको डिक्लेयर किया जाएगा कि व्हीकल की जो लाइफ है वो ख़त्म हो चुकी है, समाप्त हो चुकी है। और इसके बाद उसको इसी तरीके की जैसे गवर्नमेंट ओन व्हीकल है या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के व्हीकल है, उनको भी डी रजिस्टर किया जाएगा फिफ्टीन ईयर के बाद। इसमें बताया गया कि ये जो पॉलिसी है या ये जो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन की बात हो रही एक अप्रैल 2022 से शुरू हो सकती है। इनके अलावा हमने पढ़ा था ग्रीन टैक्स को लेकर भी एक अगर कोई इसका वॉल्यूशन करता तो ग्रीन टैक्स इम्पोज किया जा सकता है। इनके अलावा एक अप्रैल 2023 से हैवी कमर्शियल व्हीकल्स का फिटनेस टेस्ट मैंडेटरी कर दिया जाएगा और 2024 में एक जून 2024 में एक फेज़ शुरू होगा इसका एक तरीके से इंक्लूडिंग पर्सनल व्हीकल्स कैटेगरी के अंदर भी, यानी एक पूरा का पूरा जो प्रोसेस होगा वो फेज्ड मैनर में होगा 22, 23 और 2024, ठीक है। तो ये चीज़ें बताई गई। इनके अलावा यहाँ पर अगर व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी बनाई जाएगी तो इसमें कुछ बेनिफिट जो अगर कोई नया व्हीकल परचेज करना चाहते हैं उनको क्या बेनिफिट मिलेंगे। पहली बात, अगर कोई इसमें नया व्हीकल परचेज करेगा व्हीकल स्क्रैपेज के बाद तो उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट रीबेट होगा रोड टैक्स के अंदर पर्सनल व्हीकल के कॉन्टेक्स्ट में, और फिफ्टी परसेंट होगा कमर्शियल व्हीकल के कॉन्टेक्स्ट में। इनके अलावा वहाँ पर उनको छूट मिलेगी रजिस्ट्रेशन करवाने के मामले में, और इस बात की इंश्योरिटी की जाएगी कि ऑटो मेकर जो है वो भी उसको फाइव परसेंट की जो है छूट दे, रिलैक्सेशन दे किस किस कॉन्टेक्स्ट में, अगर कोई किसी के पास व्हीकल के स्क्रैपेज सर्टिफिकेट्स जो है वो अवेलेबल होंगे नया व्हीकल परचेज करने के मामले में। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी को लेकर, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट ये इन्फॉर्मेशन है और ये UPSC में भी डायरेक्टली जो है पूछी जा सकती है व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी का क्या बेनिफिट है और क्या इसके इम्प्लीमेंटेशन जो है वो होने वाले हैं, राइट। इसके बाद पेज नंबर ये है इलेवन और इसमें एक इन्फॉर्मेशन दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है वेरियस जो कोर्ट्स है, जैसे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का उन्होंने एक हवाला दिया या उसका रेफरेंस दिया कि do not stereotype women in court ruling, यानी जो भी वुमेंस के वुमेंस के लिए या वुमेंस के के कॉन्टेक्स्ट में जो एक तरीके से जजमेंट आती है उनमें स्टीरियोटाइप जैसी चीज़ें मत दें। जैसे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने क्या कहा कि एक राखी वाला ऑर्डर हुआ था, राखी वाला ऑर्डर का मतलब क्या है कि एक मोलेस्टेशन के केस में उन्होंने ये बोला, वहाँ के चीफ जस्टिस है, जस्टिस है, using rakhi tie as a condition for bail transforms a molester into a brother, right. यानी कहने का मतलब ये है कि अगर किसी के खिलाफ सेक्सुअल ऑफेंसेस के केस है या कह सकते हैं कि उनके खिलाफ केसेस है मोलेस्टेशन मोलेस्टेशन के, और उनको ये बोला जाता है कि आप इनको राखी बांध दीजिए तो ये एक तरीके से आपका भाई बन जाएगा, तो इस तरह की जो जजमेंट है वहाँ के जस्टिस भट्ट की, ये कहीं ना कहीं सही नहीं है। और इसी चीज़ को लेकर जो है सुप्रीम कोर्ट भी नाराज़ है कि इस तरह के स्टेटमेंट नहीं दिए जाने चाहिए और स्टीरियोटाइप जो है वो मत रखिए वुमेंस के खिलाफ, राइट। तो ये एक इन्फॉर्मेशन है। और women crime, women security, women's को लेकर जो भी इश्यूज हो, आप इस जजमेंट, इस एक तरीके सुप्रीम कोर्ट के इस इंफॉर्मेशन को या इस स्टेटमेंट को जो है वो लिख सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं।
इसके बाद पेज नंबर 12 पे हम जाएंगे और पेज नंबर 12 पे जो है लास्ट में अगर आप देखोगे तो इसमें एक इन्फॉर्मेशन है इंडिया एंड पाकिस्तान के रिलेशनशिप में। देखिए इंडिया एंड पाकिस्तान की अगर आप बात करेंगे तो रिसेंटली कई सारे ऐसे मूवमेंट हुए हैं जिससे हमने कोई कई सारी चीज़ें देखने को मिली। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देखेंगे जो line of line of control जो है एलओसी जो हम देखते हैं, वहाँ पर दोनों कंट्रीज़ में जो 2003 का सीज़ फायर एग्रीमेंट था उसको कंटिन्यू करना, उसमें एक तरीके से दोनों सीज़ फायर ना हो इस बात की इंश्योरिटी करने के लिए काम करने के बारे में डिस्कशन लिया गया। इसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो श्रीलंका के अंदर गए तो हमने एयर स्पेस को ओपन किया। हालांकि एयर स्पेस को कई बार पाकिस्तान ने भी ओपन किया है, तो इन भारत ने भी अपना एयर स्पेस जो ओपन किया किसके लिए, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को श्रीलंका के अंदर विजिट किए। इसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब की एक विजिट, एक स्टेटमेंट आती है, ये स्टेटमेंट पढ़िए आप। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत दोनों को जो है वो अपने एक तरीके से रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करना होगा ताकि ग्रेटर ट्रेड हो सके या ट्रेड जो है वो बढ़ाया जा सके और भारत की एक तरीके से जो सेंट्रल एशिया तक पहुंचने की कोशिश है उसमें इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है और रीजनल पीस भी उसमें इंपॉर्टेंटली रोल प्ले कर सकती है और ये कहीं ना कहीं एक इम्पॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर आप देखेंगे अगर भारत पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो हमारा एक प्रोजेक्ट भी है तापी करके, जिसमें तुर्कमेनिस्तान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया, इनका एक जॉइंट एक तरीके से इनिशिएटिव है गैस लाइन को लेकर। अगर भारत और पाकिस्तान के ट्रेड कनेक्टिविटी इंक्रीज होती है, अगर डिस्कशन होता है तो उसका बेनिफिट डेफिनेटली होगा। हालांकि कंसर्न्स हैं कि वो अभी एक दिन में चीज़ें नॉर्मल हो जाएगी, वो थोड़ा पॉसिबल नहीं है लगता, लेकिन अगर ये कनेक्टिविटी होती है तो भारत को इसको बहुत बेनिफिट होगा। रीज़न इज़ that कि भारत की सेंट्रल एशिया तक जो पहुंच है उसमें डायरेक्ट रूट हमारे पास नहीं है, तो हमारे पास दो ही अल्टरनेट हो सकते हैं, या तो हम ईरान होकर जाएं या पाकिस्तान के थ्रू डायरेक्ट जाएं। अगर हम ईरान, क्योंकि ईरान के साथ भी हमारे रिलेशन जो है वो कभी अप्स एंड डाउन्स के मोड में रहते हैं, जैसे चाबहार पोर्ट के मामले में डिले होना हो या ईरान पे जो यूएस के सैंक्शन है उसका फेस करना हो, इन सब के बीच में हमारे पास ज़्यादा अल्टरनेट है नहीं, क्योंकि इराक और सीरिया की सिचुएशन जो है वो बहुत अभी क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबल नहीं है, टर्की के साथ हमारा रिलेशन जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, राइट। तो इस सिचुएशन में अगर ये कंट्रीज़ के रिलेशन नहीं होंगे तो अगर इनको भारत के प्राइम मिनिस्टर को जाने के लिए भी एक लंबा रास्ता जो है जा, इसमें एक तरीके से जाना पड़ेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से इम्पोर्टेंट है, हालांकि कंसर्न है और डेफिनेटली वो कंसर्न होंगे। इसके बाद जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं उन्होंने भी स्टेटमेंट दी कि इंडिया पाकिस्तान को अपने एक तरीके से जो पास्ट के रिलेशन है उनको ब्री कर देना चाहिए और एक आगे बढ़ना चाहिए। पता नहीं स्टेटमेंट में क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि एक ऑफ़र दिया गया। भारत ने कई सारे स्टेटमेंट दिए कि Blood and water can not flow, यानी पानी और खून एक साथ नहीं बह सकता। इसी तरीके की स्टेटमेंट है trade and terrorism can not continue, यानी व्यापार और आतंकवाद एक साथ नहीं चल सकता। और भारत जो है वो कंट्री है जो लगातार टेररिज्म के मामले में इंटरनेशनल फॉर्म पर काम करती रही है। इनके अलावा पाकिस्तान इस तरह की चीज़ें क्यों कर रहा है? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की अगर बात करें तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्टेड किया गया है और वहाँ पर भी Bharat as a member country है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो लिंक कर सकती है। इनके अलावा पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है ये बोल रहे हैं कि दोनों को मिलकर काम करना चाहिए और ईस्ट और वेस्ट एशिया में मेजर कनेक्टिविटी के लिए या स्टेबल इंडो पाक रिलेशन जो है वो कई सारे अनटैप्ड पोटेंशियल पर काम कर सकता है, कनेक्टिविटी को इंक्रीज़ कर सकता है। और हालांकि कश्मीर का इश्यूज़ को उन्होंने कहा कि ये इश्यूज़ है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, लेकिन इसको सोल्यूशन जो वो किया जा सकता है। कुछ इसमें उन्होंने कहा कि बैक चैनल से कम्युनिकेशन हो सकता है, नहीं हो सकता है। इन सब चीज़ों को लेकर जो है पाकिस्तान और इंडिया के रिलेशन न्यूज़ में है और हर किसी का अपना ओपिनियन हो सकता है कि होने चाहिए, नहीं होने चाहिए। खैर जो भी इसमें डिसीजन लेगी वो गवर्नमेंट लेगी, हम इसमें ऑथराइज नहीं है डिसीजन लेने के लिए। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे फॉरेन अफेयर में तो यूएस के जो एक तरीके से सेक्रेटरी, DEFENCE सेक्रेटरी हैं वो भारत के विजिट पर आएंगे और इनका नाम है ऑस्टिन, और ये कई सारी कंट्रीज़ की विजिट पे जाएंगे जिनमें भारत जो है वो एक इम्पोर्टेंट विजिट होगी। हमारे जो DEFENCE मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उनसे इनकी मीटिंग होने वाली है और मीटिंग के अंदर कई सारे टॉपिक्स पर ये डिस्कशन करेंगे। इनके अलावा जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल साहब, उनसे भी इनकी मीटिंग होगी। इनके अलावा क्योंकि भारत एक मेजर DEFENCE पार्टनरशिप है, पार्टनरशिप के अंदर भारत और यूएस के रिलेशन जो है वो पिछले कुछ सालों में स्ट्रॉन्ग हुए हैं। इंडो पैसिफिक रीजन में कैसे काम कर सकते हैं और जो फाउंडेशनल एग्रीमेंट्स हुए हैं जिसमें लास्ट एग्रीमेंट जो साइन किया गया था अक्टूबर में, the basic exchange cooperation agreement, ये भी कहीं ना कहीं मेजर DEFENCE पार्टनरशिप की तरह जो इंडिया एंड यूएस के रिलेशंस को देखता है। इनके अलावा क्या इस विजिट के अंदर चाइना को डिस्कशन किया जाएगा, क्योंकि चाइना को इंडो पैसिफिक की बात होती तो डेफिनेटली चाइना का एक कोअर्जन या जोर ज़बरदस्ती जो चाइना फोर्स करने की कोशिश करता है उस चीज़ को लेकर भी डिस्कशन जो है वो हो सकता है। इनके अलावा अगर आप डिस्कशन की बात करेंगे तो कई सारे और टॉपिक हो सकते हैं जिनमें अफ़गानिस्तान के अंदर पीस एस्टेब्लिशमेंट को लेकर डिस्कशन हो, राइट। इनके अलावा यहाँ पर काटसा एक्ट के बारे में भी हो सकता है डिस्कशन हो। काटसा यानी countering America adversary through sanction act, यानी भारत जो S four hundred missile system खरीद रहा है रशिया से, क्या उसके खिलाफ यूएस जो है वो काटसा एक्ट के थ्रू सैंक्शन लगाएगा या हमें कुछ रिलैक्सेशन देगा, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। हालांकि भारत जो है बाई पार्टीशन सपोर्ट यानी दोनों पॉलिटिकल पार्टी जो है अमेरिका की उनकी सपोर्ट हासिल करता रहा। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप जब गवर्नमेंट में थे उनके साथ भी हमारे रिलेशन स्ट्रॉन्ग थे और उससे पहले जो बराक ओबामा साहब वहाँ के प्रेसिडेंट थे तब भी रिलेशन ठीक थे। और ये माना जा रहा है कि जो बाइडन के साथ भी रिलेशन जो है स्मूथली कंटिन्यू होंगे। आने वाले टाइम में पता चलेगा क्या होगा क्या नहीं होगा, राइट। और इसके बाद रशिया ने एक मीटिंग को होस्ट किया है, अफगान पीस मीटिंग का नाम दिया गया है, और इसमें काबल का सॉरी काबुल गवर्नमेंट और तालिबान के रिप्रेजेंटेटिव जो है इसमें मीटिंग के अंदर हिस्सा लिया। इनके अलावा इंटरनेशनल ऑब्जर्वर ने भी इसमें पार्टिसिपेशन किया। आपको लगातार ये न्यूज़ में दिख रहा होगा कि अफ़गानिस्तान के पीस एस्टेब्लिशमेंट को लेकर लगातार काम किया जा रहा है। इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स के जो एक्स प्रेसिडेंट रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने एक लिमिट सेट करी थी एक मई 2021 कि वो अपने ट्रूप्स को वापस निकाल लेंगे। इसके बाद क्योंकि जो बाइडन साहब का भी इंटरव्यू आया था एक, उनमें उन्होंने कहा कि एक मई को हम वापस निकालेंगे नहीं निकालेंगे आ, ये तो आने वाले टाइम में पता चलेगा, क्योंकि इजी नहीं होता इस तरह की चीज़ें और ऐसे मतलब फ्री स्पेस नहीं दिया जा सकता, चाहे वो तालिबान हो या दूसरा कोई भी इंफॉर्मेशन हो। एक इस एक सीज़ फायर को लेकर बातचीत हुई कि दोनों, चाहे वो तालिबान हो चाहे अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट, दोनों के अंदर बातचीत हो, रिजोल्यूशन निकले और जो एक जनसंहार हो रहा है या लोगों की डेथ हो रही है उसको रोका जा सके और पीस एस्टेब्लिशमेंट जो अल्टरनेटली किया किया जा सके। इसमें यूनाइटेड स्टेट के पीस एनवॉय इसमें शामिल हुए अब्दुल्ला अब्दुल्ला जो कि head of Afghanistan re national reconciliation council है उसके हेड है, या तालिबान के जो लीडर्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया। पाकिस्तान, ईरान, चाइना उनके लीडर्स ने भी पार्टिसिपेट किया। अफ़गानिस्तान के अंदर रशिया की अगर हम बात करें तो लगभग दस साल तक उन्होंने लड़ाई लड़ी, हालांकि हासिल क्या हुआ इसके बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं इश्यूज है। इनके अलावा यहाँ बताया गया क्योंकि अमेरिका ये चाहता था कि भारत भी इसमें पार्टिसिपेट करे, लेकिन भारत को इसमें शामिल नहीं किया गया। और जो यूएस का जो प्रोसेस है उसमें ये बोला गया था कि भारत को भी इसमें इंक्लूड किया जाना चाहिए, क्योंकि भारत भी एक इम्पोर्टेंट कंट्री है इस पूरे के पूरे रीजन में। इसके बाद बिजनेस सेक्शन में या इकोनॉमी के सेक्शन की बात करें तो इकोनॉमी में जस्ट एक इन्फॉर्मेशन टाइप में है। यहाँ पर आप देखेंगे सिक्सटीन नंबर पेज पे राइजिंग केसेज में lead Reserve Bank of India to delay liquidity normalisation, यानी जो नंबर ऑफ केसेज राइज हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का लिक्विडिटी नॉर्मलाइजेशन का एक कंसेप्ट है उसको कहीं ना कहीं चैलेंज कर सकता है, उसको कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक जो वो कर सकता है, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर देखनी है। और आपको पता होगा इकोनॉमी के रिवाइवल में गवर्नमेंट के साथ साथ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पॉलिसीज़ का यानी मॉनेटरी पॉलिसीज़ का भी इंपॉर्टेंट रोल होता है, चाहे वो bank चाहे वो रिवर्स रेपो रेट हो, रेपो रेट हो या सी आर आर हो, या आप देखेंगे स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो, कई तरह की जो बैंकिंग टर्म यूज़ की जाती है, ओपन मार्केट ऑपरेशन हो गया, इस तरह की जो वर्ड्स हैं ये इंपॉर्टेंट है मॉनेटरी पॉलिसी को मेजर करने के लिए और इन्फ्लेशन को या लिक्विडिटी को कहीं ना कहीं मेंटेन करने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। इनके अलावा चाहे फॉरेक्स रिजर्व हो या कैसे जो है कंट्री में काम किया जाएगा मॉनेटरी लेवल पर, वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। फिस्कल लेवल पर अगर बात करें तो गवर्नमेंट काम करेगी और मॉनेटरी लेवल पर तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो होता है।
इसके बाद एडिटोरियल पार्ट में हम डिस्कस करेंगे दो एडिटोरियल को, जिसमें पहला आर्टिकल है आधार एज ए हर्डल, यानी आधार कार्ड कैसे एक हर्डल की तरह, एक प्रॉब्लम की तरह सामने आया उसको लेकर है। और सेकंड आर्टिकल जो है वो आर्टिकल है फॉर ए रीसेट करके, और यूएस अमेरिका सॉरी यूएस और चाइना के रिलेशन को लेकर आर्टिकल और कैसे इंडिया पर उसका असर पड़ेगा उसको भी हम समझेंगे। सबसे पहले बात की गई है आधार एज ए हर्डल के रूप में, और रिसेंटली एक इनएफिशिएंसी को लेकर, आधार कार्ड प्रोजेक्ट की इनएफिशिएंसी को लेकर जो वेलफेयर स्कीम है उनकी प्रॉपर डिलीवरी हो, उनकी एक्सेस हो, उस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की गई। और पिटीशन में कहा गया कि आधार कार्ड के कनेक्टिविटी ना होने की वजह से लगभग तीन करोड़ राशन कार्ड को जो डी लिंक किया गया और उनको कहीं ना कहीं हटाया गया। गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया कि बोगस एक तरीके से आधार कार्ड थे, लेकिन जो जो पिटीशन फाइल की गई उसमें बताया गया कि ये आधार कार्ड बोगस है या नहीं है, उनसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था कि इन आधार कार्ड, इनमें जो राशन कार्ड में, सॉरी आधार कार्ड नहीं, राशन कार्ड में कहीं ना कहीं इश्यूज ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ आधार कार्ड में या बायोमेट्रिक्स में या जो टेक्निकली कुछ फॉल्ट आया जिसकी वजह से ये कहीं ना कहीं राशन कार्ड्स को इनवैलिड किया गया। और उसका असर क्या हुआ, झारखंड जैसे कुछ स्टेट, झारखंड जैसी जगह पर जहाँ पर अभी भी बड़ी संख्या में लोग जो है वो डिपेंडेबल है, क्योंकि ये जो है राशन कार्ड इंपॉर्टेंट सोर्स है फूड डिलीवरी के मामले में या लोगों तक राशन पहुंचाने में, न केवल झारखंड बल्कि पूरे देश के अंदर ये अवेलेबल करवाते हैं। इनके अलावा क्योंकि झारखंड हो, उड़ीसा हो, वेस्ट बंगाल हो, एमपी, यूपी, बिहार, यहाँ पर प्रॉब्लम जो है या, या कह सकते हैं डिपेंडेंसी जो है बहुत ज़्यादा है। अगर यहाँ पर राशन कार्ड के थ्रू वेलफेयर स्कीम को सर्वाइव नहीं किया जाएगा, जो वो अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा तो काफ़ी चैलेंज होगा। और एक केस आया था कि एक बच्ची की जो है डेथ हो गई क्योंकि प्रॉपरली उसको राशन कार्ड के थ्रू जो है फूड एक्सेस नहीं हुआ, और उसके बाद वहाँ पर देखने को मिला स्टारवेशन जैसी चीज़ें देखने को मिल रही है। और आधार कार्ड के डेटाबेस के बेसिस पर सुप्रीम कोर्ट ने 2018 के अंदर एक जजमेंट भी दी थी, जिसमें चार एक की मेजोरिटी से बेंच ने जजमेंट दी थी और उसके बाद रिव्यू पिटिशन फाइल करेगी जनवरी 2021 के अंदर। देखिए आधार कार्ड का जो ये मेट डेटा वाली जजमेंट थी 2018 की, 2020 में UPSC ने भी सवाल पूछा था मेट डेटा को लेकर, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि वेलफेयर जो स्कीम है उनमें जहाँ पर कहीं ना कहीं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा भेजा जा रहा है वहाँ पर आधार कार्ड मैंडेटरी किया जा सकता है, लेकिन कुछ जगह पर मैंडेटरी नहीं किया जा सकता, तो दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। इनके अलावा यहाँ पर इस बात को लेकर कंसर्न ये है कि जो वेलफेयर स्कीम है जहाँ पर बेनिफिट मिलता है, जिसमें एक तो पीडीएस है या नरेगा है, एलपीजी सब्सिडी है, इस तरह की जो स्कीम्स है वहाँ पर बड़ी प्रॉब्लम क्या हो रही है कि इनएफिशिएंसी एंड फेलियर हो रहा है, जिसकी वजह से यह एक ऑथेंटिकेशन जो प्रॉपरली नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो लोग हैं वो सर्वाइव कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं, और ख़ासकर पुअर लोग, क्योंकि इसमें TECHNICAL ग्लिच हो या अलग-अलग प्रॉब्लम्स हो आधार कार्ड के वेरिफिकेशन को लेकर, जिसकी वजह से उनको प्रॉपरली जो राशन अवेलेबल नहीं होता। और राइट टू फूड एक इम्पोर्टेंट राइट भी है, और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम 2020 में उनको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला है। तो इन सब चीज़ों को अगर आप देखेंगे यानी जो स्टारवेशन की वजह से डेथ हो रही है और उसकी वजह से जो denial of benefit and subsidy अगर आधार कार्ड में वेरिफिकेशन प्रॉपरली नहीं है, जिसकी बाद जिसके बाद राशन कार्ड को हटाया गया, काट दिया गया और उसका बेनिफिट ना मिलना, तो ये जो स्टारवेशन की प्रॉब्लम है ये और ज़्यादा लीड करती है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को या वेरियस स्टेट गवर्नमेंट को रिक्वायरमेंट है कि इस तरह के जो इश्यूज़ होते हैं, चाहे वो फिंगरप्रिंट को लेकर हो, आयरिस को लेकर हो, और उनको प्रॉपरली एक प्रॉब्लम को सोल्व करे और इस तरह की चीज़ यानी जेन्युइन बेनिफिशरीज को मिले, और जो बोगस एक तरीके से बेनिफिशरी यानी जो कहीं ना कहीं जिनको जो बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए, इनवैलिड बेनिफिशरी बोल सकते हैं, उनको कैसे निकालना है उसका एक अल्टरनेट ढूंढिए, क्योंकि आधार कार्ड में ग्लिच जो है वो TECHNICAL ग्लिच की प्रॉब्लम भी आती है जिसकी वजह से वेरिफिकेशन नहीं होता, राइट। सेकेंड आर्टिकल है फॉर ए रीसेट करके आर्टिकल है। There is no hope of a sudden improvement in US China ties but the Alaska meet is a start. यानी अमेरिका और चाइना के रिलेशनशिप आपको पता होगा कि वो एक तरीके से दोनों इस टाइम अलग लेवल पर है, और डोनाल्ड ट्रंप जब प्रेसिडेंट थे तब एक तरीके से दोनों के रिलेशन जो है स्ट्रॉन्ग नहीं रहे। कई सारे क्वेश्चन जो उन्होंने पूछे थे, तो उन सब के बाद जो बाइडन प्रेसिडेंट बने, उनकी क्या पॉलिसी होगी, हालांकि वो भी टफ ही न, उनकी पॉलिसी है फ़िलहाल के लिए, लेकिन इन सब के बीच में US secretary of state Antony Blinken और यांग जाइची इनके बीच में मीटिंग होने वाली है। अलास्का के अंदर एक स्टेट है उनका, राइट। और इनके अलावा वहाँ के एनएसए भी उनसे डिस्कशन करेंगे, सेंट्रल फॉरेन अफेयर के कमीशन है, यानी कई सारे लोग जो है, चाहे वो चाइना की तरफ से हो, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर हो, यूएस के फॉरेन सेक्रेटरी हो या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो, अलग-अलग पोस्ट को जो होल्ड करते हैं उनके बीच में मीटिंग होगी। और इस मीटिंग में कई सारे इश्यूज़ पर डिस्कशन किया जा सकता है। और जो टैरिफ लगाए गए थे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा, एक तरीके से ट्रेड टैरिफ है, फाइव जी टेलीकम्युनिकेशन है, टेक एस्पियोनेज को लेकर, चाइनीज़ मैरीटाइम एक्शन को लेकर और यूएस के जो सैंक्शन है चाइना पर, इन सब चीज़ों को लेकर भी हो सकता है डिस्कशन हो। डोनाल्ड ट्रंप बार बार कोविड नाइन्टीन को चाइनीज़ वायरस बोलते थे, उसके बाद अलग अलग इश्यूज हो, या जिनजियांग के अंदर चाइना का क्रैकडाउन देखने को मिले, हांगकांग या ताइवान के अंदर जो एग्रेशन शो करता है चाइना, उन सब चीज़ों को लेकर यूएस और चाइना के रिलेशन जो है वो कहीं ना कहीं अच्छे नहीं थे। इन सब के अलावा जो अब यूएस की अलाइड कंट्रीज़ है या क्वाड ग्रुप्स है, उनके साथ भी अगर आप देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के साथ ट्रेड बैन्स को लेकर इश्यूज हो, जापान के सेनकाकू आइलैंड को लेकर हो, और भारत में पीएलए का एक तरीके से इंसर्जन देखने को मिला हो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, इन सब इश्यूज़ के साथ जो है यूएस और चाइना की डिस्कशन में क्या चीज़ों पर डिस्कशन किया जाएगा और क्या रेजोल्यूशन जो है वो निकल कर का आएगा, वो एक इम्पोर्टेंट होने वाला है। इनके अलावा मिस्टर ब्लिंकन जो है उनने वो सियोल और टोक्यो के जो रिप्रेजेंटेटिव है, यानी जापान और साउथ कोरिया के रिप्रेजेंटेटिव है, उनसे भी उन्होंने वो मिलेंगे, बातचीत करेंगे। और चाइना के अंदर जो है चाइना के साथ कैसे बातचीत को आगे बढ़ाया जाएगा या डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा जो पॉलिसी फॉलो की गई उसके बाद क्या इम्पैक्ट होगा। इनके अलावा चाइनीज़ फर्म ये बोलती हैं कि जो चाइना मैन्युफैक्चरिंग जो बैन किया गया है, वीज़ा बैन किया गया है, या हाउस्टन के अंदर एक तरीके से उनका काउंसिल उसको रीओपन किया जाए। और इसके अलावा इनमें कई सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया जा सकता है, जिनमें अगर आप देखेंगे एक इम्पोर्टेंट है, एक तो ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी को लेकर क्या डिस्कशन होगा नहीं होगा। और ये कहीं ना कहीं माना गया कि यूएस और चाइना के बीच में जो ट्रेड वार चल रहा है, टैरिफ वार चल रहा है, उसकी वजह से दुनिया भर को 600 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। अफगानिस्तान एक एरिया हो सकता है जहां पर दोनों कंट्रीज डिस्कस कर सकती है। इनके अलावा क्लाइमेट चेंज मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब जो बाइडन प्रेसिडेंट बने थे तब उन्होंने बोला था कि यूएस जो है वो फिर से रिजॉइन करेगा क्लाइमेट डील को या पेरिस एग्रीमेंट को, और चाइना के साथ जो पॉसिबल एक तरीके से रिलेशन को स्ट्रेंथन करने की बात होती है तो उसमें एक क्लाइमेट डील एक ऐसा टॉपिक है जिसपे दोनों कंट्री जो है एग्री, उनमें कोई ऐसा इश्यूज नहीं है फिलहाल के कॉन्टेक्स्ट में, राइट। इनके अलावा यूएस, चाइना और रशिया के साथ कैसे एक मीटिंग हो सकती है, स्ट्रेटजी हो सकती है अफगानिस्तान के पीस डेवलपमेंट को लेकर, और ये भी कहीं ना कहीं डिस्कशन किया जा सकता है कि आने वाले टाइम में जो बाइडन और चाइनीज़ प्रेसिडेंट जो है शी जिनपिंग के अंदर मीटिंग होगी और उसको लेकर क्या चीज़ें होंगी। हालांकि दिल्ली भी इस पूरे इश्यूज़ पर जो है नज़र बनाए हुआ है। भारत देखिए अलग तरीके से फॉरेन पॉलिसी फॉलो करता है। भारत एक जिसको बोलते हैं ना एक बैलेंस की पॉलिसी को फॉलो करता है। फॉर एग्जांपल क्वाड के थ्रू हमने जो है वो यूएस के साथ अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा जो है ब्रिक्स के साथ चाइना और रशिया, इन दोनों के साथ बैलेंस करने की कोशिश की जा रही है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें समझनी है। इसके अलावा लास्ट में ये एक आर्टिकल है, अगर आपके पास टाइम है तो डेफिनेटली पढ़ लीजिएगा। Biden and the West Asian tinder box करके है। बहुत सारी चीज़ें जो हमने वेस्टर्न एशिया से डिस्कशन भी की है। यहाँ पर आप देखेंगे वेस्टर्न एशिया में फिर हमेशा रिपीट करता हूँ, ये वाला रीजन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सवाल आपसे इस पर्टिकुलर टॉपिक पर पूछे जा सकते हैं। तो आज के इस कंप्लीट the Hindu analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।